बाबा सुनना है आपको बैठे हूँ आप ऐसे सुनता नहीं हो जैसे नईया हमारी मोहर उत्रेगी पार कैसे तुझे क्या पता नहीं है मजधार में पड़ी है आजा मेरे कदिया बिन माजी के डूबेंगी मेरी आजा बाबा आपको जब घर गुलाया तो आपने जो प्रेम दिखाया वो कोई किसी राजा महराजा वाला प्रेम नहीं दिखाया कोई भगवान वाला प्रेम नहीं दिखाया आपने तो ऐसा दिखाया जैसे मैं सुदामा और तो कनिया तुम्हारी शरन तुम्हारी कसम आपने प्रेम आपने प्रेम तुम्हारी शरन मिल गई साबरे आज बड़ोशी को मत देखना वो जाता है तो जाने दो बैटा तो बैट से दो, आज अपने आम को देखना, कि यारी पकी है कि कच्छी है, उठाओ जाओ जाओ बरोहार, ये बात, ये बात तुम्हारी शरण बिल गई सावरे, तुम्हारी कसम जिन्दगी बिल गई तुम्हारी शरण बिल गई सावरे, तुम्हारी कसम जिन्दगी बिल गई हमें पूछने वाला कोई न था, हमें पूछने वाला कोई न था हमें पूछने वाला कोई न था, हमें पूछने वाला कोई न था तुम जो मिले जिन्दगी मिल गई, तुम्हारी शरण मिल गई सावरे, तुम्हारी कसम जिन्दगी बिल गई जिस इसको यारी नी है, अगर उठाएं दरो हाथ, तो ये यारी परकरार रहे जन्दगों जन्दगों तक, और अगर बजाएं ताली, साथों चन्दग करना रखवाली, ये बाल समझ के अकेला सता दिये दुनिया सितम पे सितम, हम पे ठादी ये दुनिया समझ के अकेला सता दिये दुनिया सितम पे सितम, हम पे ठादी ये दुनिया लेकिन गनीमत है ये तुम मेरे साथ हो कोई कहे कि तुक अकेला है, उसको कहना तुझे गलत पहिमी है मैं अकेला नहीं हूँ, हारे का सहारा अकेला कैसे हो गया या, हमारा, हमारा कभी एक होता है क्या हमारे में तो होते हैं या चार होते हैं हारे का सहारा बाबा शाव, हारे का सहारा बाबा शाव समझ के अकेला सबाती ये दुनिया सितम पे शितम हम पे खाती ये दुनिया सितम पे शितम अपे खाती ये दुनिया गनीमत है ये तुम मेरे साथ हो गनीमत है ये तुम मेरे साथ हो मुझे आपकी दोस्पी मिलते ही तुम्हारी शरण मिल गई सावरे मेरे पहंचा हटु वाला शाथ मेरी पेंचान हो मेरी आप घाटू जाते हो क्या क्या लेकर आते हो वहां से पापड़ बड़ी कौन कौन लेकर आप अचार लाओ कोई दिक्कत नहीं 300 रुपे किलो पापड़ 300 रुपे किलो बड़ी लेकर आओ मगर एक 30 रुपे का स्टीकर मिलता है तीन बान धारी के निशान का जिसके नीचे लिखा हारे का सहरा वह पापड़ बड़ी 6 महीने साल में खतम हो जाएंगे मगर वो श्टीकर जहां लग गया वहाँ पर बाबा परमानेंट आपके साथ हो जाएगा साथ नहीं दुर जाएगा नहीं उठालो जरा दुरा हाथ खाटू जाओ तो लेकर आओ ऐसे श्टीकर बाट दो दुरिया में कि चित्ता मत कर जैसे बाबा हमारे साथ है तेरे साथ बट्री मेरा भापा है येखावात है क्या वात है क्या वात है क्या वात है लख्टा दार की ऑल खागुर में बिलाने वाले की जो चल दी चले गए उनको कल परसों में मिलेगी क्योंकि कहीं ना कहीं उनके भी बारी आएगी किर्टन में रहेगा कोई नहीं यह नहीं कि जो आट बज़ा है आप उसको कुछ नहीं मिलेगा चला गया तो लो आप खुश किसमत हो आपको 26 तारिक को हिया गवी आपको सथाई सब्धिले की साथ चिट्थी आई है काटू से चिट्थी आई है ओ बड़े दिनों के बाद मेरे सामर्ये को आई ओ बड़े दिनों के बाद मेरे सावर ये को बिली की या दिर सला आई है चुपी आई है खाटू से चिठी आई है खाटू से चिठी आई है क्या बोला पिछले फागडू में कौन गए थे खाटू समगे थे क्या देखा खूब सजी खाटू की कलिया खूब सजी रसता देख रही थी अखिया ओ पिली में रहने वाले खाटू कभी कभी आने वाले आजा उमर बहुत है छोटी मैंने दूँगा तुझे को रोटी चिठी आई है खाटू से खाटू से खिठी आई है खाटू से खिठी आई है पन्नाते नतुपू बनाते न तुम रूप जाते कर नहीं आई है कैसे किनारे लगाते ये नहीं आई है पर तो कर दो कसी दो कॉछ आई है और जब घड़ी मुशिबत की आती है को सब के दर्वाजें राज्य रूंद की लिए में सिर्व एक दोरंद्वार है जिसके दर्वाजाई नहीं है साथ बाबा ये बोलता है चौविस भी पेते रहे दिये दर्वाजे को पनाते ना तुम लूप जाते कनहिया कैसे किनारे लगाते ये नहीं कोठी तो तब बनाता ना जब परिवार से सुखी होता व्यापार तो तब चलाता जब घर में कलेशना होता है खाटू जाने से पहले व्यापार करते थे मगर घर से लड़के जाते थे लेकिन जब से खाटू जाने लगे हैं घर में वो शांती आ गई पिजाते भी जैश्री शाम मिलता है गमें जिन्दगी से परेशान थे गमें जिन्दगी से परेशान थे रोते लभों को हसी मिल गए तो जिसको बाबा चाहिए दोनों हाथ खोल कर तुम्हारी शर्ल गए मिल कहीं सामदे तुम्हारी शर्म तरी साम है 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 जग रूठे मेरे सांवरियां सरकादरूठे चतरूठे मेरे सावरिया सरका दरूठे जीऊ में जब तकिशाम ते राते बखार न चूटे रिष्टों की आड में लूटा मुझे सबखने ने रिष्टों की आड में लूटा मुझे सबखने में रिष्टों की आड में लूटा मुझे सबखने में देखिए यह पुरा हमारा शाम परिवाद कोई बच्चा घर में नादान भी होता है तो इसका मतलब यह नहीं होता उसको समझाओ ना और घर से निकाल दो उसको समझाओ, समझ जाएगा, आज नहीं तो समझ जाएगा साथ, कोई इबादत कर, इबादत करने से बात बनती है, इबादत कर, इबादत करने से किसी की दिन में बनती है, किसी की रात में बनती है, जड़ा ताली बजाने पड़े, ब्रेम से ये बाद, मेरे भाई ने सवाल किया कि कोई समझे ना तो क्या करे कोई समझे ना मैंने अपने जीवन को यू सरल कर लिया किसी से माफी माँग ली किसी को माफ करने तरबार में हम माथा देखते हैं क्या गरंटिया आशिरवाद मिलेगा तरबार में माथा देखते हैं क्या गरंटिया क्या आशिरवाद मिलेगा यह भरोसा है कि जब इसके आगे माथा देखेंगे तो आशिरवाद मिलेगा ऐसे ही जो रिष्टा बना रखा ह यह भरोसा करकर रखो एक दिन एक दिन वापस संदी हो जाएगी और जिस दिन संदी हो गई उस दिन क्या बात करोगा इस बात का विचार करना सा उस दिन कोई शब्द नहीं होगा बोले के लिए रिष्तों की आज में तूढता कि ज़ता देते हमेने अपनी उमर गवाईदी जिनेने भाने में अपनी उमर लगा दे जिनेने आने में अर्बामा आप से मेरी गुजारिश है महावली बर्वरी है मौर्वी दंदन है भीब सेंगे पात्र है खटोग कच गंदन हम तूटे कोई फरक नहीं पड़ता बाबा हमने तो वैसे भी तो मैंने दुनिया के बोल सहे सावरिया तेरे लिए हम तूटे पर तुझसे जुडए ये तार तूटे हम तूटे पर तूझसे जुडए ये तार तूटे जीऊं जब दके शाम ना तो तूटे जीव में जब दूशा तिरवार भाषूटे आपकी बात का जवाब देखो गाने वाला कभी कोई जवाब नहीं देता है बाबा अपने अब मुख से निकलाता है कोई कहता हो कि मैंने दिया नो पॉसिबल ही नहीं अशा जब आदमी का वक्त अच्छा नहीं होता तो दरदर के ठोकर खाता है और जब अच्छा वक्त हो जाता है तो इंटर्व्यू दर नहीं लग जाता है मैंने ऐसे किया है यह वक्त की बात है वक्त की बात है वक्त कभी किसी का नहीं हुआ साथ मुझे शाम इतना काबिल बना दो मुझे शाम इतना काबिल बना दो प्रेम की जोती दिल में जगा दो उंगली उठा करके कोई ना कहे संजू के दिल में कमी मिल जाएक उंगली उठा करके कोई ना कहे मेरे भी दिल वालों की तो कहीं भी कमी मिल जाएक दिल्ली के दिल में कमी ने मिल जाएक तो संजू भी आने जिन्होंने भजन लिखा ये बात में वो भी सुनेगे मैं उसे शमा चाओंगा मैं कुछ चेंज कर रहा हूं उंगली उठा करके कोई ना कहें वालों उंगली उठा करके कोई ना कहें दिली के दिल में कमी मिल, दिली उठा कर पाइदा कहे, दिली के दिल में कमी मिल, अगर दिल में कमी नहीं है तो ज़रा दोनों हाथ उठा के प्रेम से ये बाद, तुम्हारी शरण मिल गई साव दे, तुम्हारी शरण मिल गई साव दे, तुम्हारी खसम जित दे मिल गई, तुम्हारी शरण मिल गई साव दे, तुम्हारी खसम जित दे मिल गई, तुम्हारी शरण मिल गई साव दे, तुम्हारी कसं से जिंदगी मिल गए, तुम्हारी शर्ड बिल गई सावने जिंदगी मिल गई से जिंदगी मिल गई सावने दानी होकर क्यों चुप बैठां, ये कैसी दातारी रे क्यों तेरे भगर दुखारी रे, शाम बाबा क्यों तेरे भगर दुखारी रे बाबा, बहुत दुनिया आई थी, बहुत लोग आई थी, उन में से आपने छटनी करके जिने बिठाया है, इनकी जोली खाली नहीं जानी चाहिए, फिर कोई फायदा नहीं ऐसे बिठवाने का, दोनों हाथ खोलके ये बाद, एक लोग धी, आप शाम सुनरी ने, खुश हो कर तुमें, अपना रूप दिया है, बाबा अपना रूप दिया है और हमने उस रूप का दैशन सौसा बार किया है, बाबा सौसा बार किया है, अच्छा, सौ बार खाटू गए हो सौ बार जाने माला, खुश किसमत हो सकता है, लेकिन दो बार वाले के पास भी बाबा उतना ही है, जितना सौ बार वाले के पास और अगर दो बार गए हो ना, तो अठानवे बार जैश्री शाम बोल देना, सौ बार खाटू हो आओगे हमरे संकट दूर ना हो तो, हमरे संकट दूर ना हो तो, या बदना में धारी रे शाम बाबा क्यों तेरे भगत दूखारी रे शाम बाबा, शाम बाबा, शाम बाबा परदानी हो कर क्यों चुप बैखा ये कैसी दातारी रे दाने होकर दूझपकरिंग काशी ना दारी रे शाम बाबा क्यूं तेरे भगज तो फारी रे शाम बाबा क्यूं तेरे भगज दो फारी रे जब तक आशा होगी ना पूरी सब भगतों को तेरा नाम न लेगे बाबा तेरा नाम न लेगे सोच ले तू भगतों का पलड़ा सगड़ी होती है न काटा तराजू जिस तरह भार होता है वो निची होती है कि उपर होती है और जो हलका होता है वो उपर होता है तरबार में नीचे कौन है और उपर कौन है तो भारी कौन है सोच ले तू भगतों का पलड़ा सदा रहा है भारी रे सोच ले तू भगतों का पलड़ा सदा रहा है भारी रे शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा शाम बाबा पशाम बाबा शाम बाबा का ना में मागू घूर मोर्ती का रहर LIVE ना सोना बाबा ना चांदी ना सोना सबके आंगने भेज दे बाबा तुझे साएक सलोना हमको क्या जो वन उप वन में फूल रही फुलवारी रे शाम बाबा क्यों तेरे भगते दुखरी रे शाम बाबा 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 शा जैसरी स्याम दोस्तों दोस्तों भजन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेयर करें और इसी पेकार के और भी हुज़न सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जबूर दुआए